बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। ऐसा नहीं है कि जीवन में सब कुछ बुरा ग्रह ही करते हैं और सारी दिक्कतें नक्षत्रों की वजह से ही आती हैं। बहुत बार हमारे कर्म भी होते हैं, हमारी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारी किस्मत को, हमारी ज़िंदगी को बिगाड़ देती हैं। आज तीन ऐसी चीज़ों की बात करेंगे जो आपके भाग्य को बिगाड़ सकती हैं, जो आपके भाग्य को बुरी तरह से नुकसान पहुंचा सकती हैं। पहली जो चीज़ है जो आपकी किस्मत को बिगाड़ देती है या आपकी किस्मत पे बुरा असर डालती है, वो चीज़ है आपकी संगति। संगति के बारे में कहते हैं, संगति से गुण उपजय, संगति से गुण जाए। यानी संगति अगर आपको अच्छी मिले तो आप गुणवान हो जाएंगे और संगति अगर बुरी मिले तो आपसे ज्यादा खराब कोई नहीं होगा। आपका भाग्य केवल आपके ऊपर निर्भर नहीं करता है, आपके भाग्य पर आपके जीवन में रहने वाले लोगों का भी असर पड़ता है। जो लोग आपकी जिंदगी में रहते हैं वो आपके भाग्य पर असर डालते हैं। आपके मित्र, आपकी प्रेमी, प्रेमिका, आपके सहयोगी, जो भी लोग आपके साथ हैं, ये आपके भाग्य पर गहरा असर डालते हैं। और किसी व्यक्ति के भाग्य पर सबसे ज्यादा गहरा असर डालते हैं उसके पति या उसकी पत्नी, क्योंकि पति या पत्नी सबसे ज्यादा जीवन में जुड़े हुए होते हैं, इसलिए पति या पत्नी के भाग्य का, उनकी संगति का जीवन पर सबसे गहरा असर पड़ता है। देखिए, आपको अपनी संगति का बहुत ध्यान रखना चाहिए। आपके दोस्त कौन लोग हैं, किन लोगों के साथ आप खाते पीते हैं, किन के साथ उठते बैठते हैं, किन के साथ आपकी मित्रता है, इस पर बहुत ध्यान देना चाहिए। क्योंकि अगर आप निगेटिव आदमी के साथ, बुरे आदमी के साथ, खराब आदमी के साथ मित्रता करेंगे, संगति बनाएंगे, तो आपका भाग्य बिल्कुल उल्टा हो सकता है। अब ऐसी संगति मान ली आपकी पहले बन गई थी, जिस वजह से आपका भाग्य खराब हो रहा है, तो क्या करेंगे? अगर संगति की वजह से भाग्य खराब हो रहा है तो नित्य प्रातः विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिए, आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगा। साथ ही साथ अपना आहार और अपना विचार सात्विक रखिए। देखिए, मान लिया आपकी संगति बुरी है, आपको ये बात समझ में आ भी गई, लेकिन संगति एकदम से समाप्त तो नहीं होगी, हटने में टाइम लगेगा। तो आप इतना काम करना शुरू करिए कि अपना खान पान शुद्ध कर लीजिए और नियमित रूप से विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करिए, ताकि निगेटिव संगति का, बुरी संगति का आपके ऊपर असर ना पड़े।
दूसरी जो चीज है जो जीवन को बहुत नुकसान पहुंचा सकती है या पहुंचाती है, वो है नकारात्मक विचार, निगेटिव थिंकिंग। आप जिस तरह की सोच रखते हैं उसी तरह की तरंगें आपको प्रकृति से मिलती हैं। आप अच्छी सोच रखेंगे, प्रकृति की तरफ से आपको अच्छी तरंगें मिलेंगी। और अगर आप हमेशा नकारात्मक सोच रखेंगे तो चारों तरफ से, प्रकृति से, आसपास से आपको निगेटिव तरंगें, नकारात्मक तरंगें परेशान करेंगी। आपको नकारात्मक लोगों का साथ मिलेगा और जीवन नकारात्मकता से भर जाएगा। जिस तरह का आदमी होता है सामान्यतः उसको लोग भी वैसे मिलते हैं। आप निगेटिव आदमी हैं, आपके दिमाग में हमेशा निगेटिव बातें चलती हैं, आप नकारात्मक सोचते हैं, तो आप देखेंगे कि आपके मित्र, यार, दोस्त, आपके आसपास के लोग भी निगेटिव हैं और ये निगेटिविटी आपके जीवन में पूरी तरह से भर जाएगी। और जब निगेटिविटी भरेगी तो हर काम में असफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। जीवन में सब कुछ ठीक होने के बावजूद आपके काम बिगड़ने शुरू हो जाएंगे। इसलिए आप अपने विचारों को हमेशा पॉजिटिव रखें ताकि प्रकृति की तरफ से भी आपको पॉजिटिव विचार मिलते रहें, आपके अंदर निगेटिविटी, नकारात्मकता ना आए। अब ऐसा होता है कि हम चाहते तो नहीं है कि निगेटिव सोचें, चाहते तो नहीं है कि हम बुरा सोचें, खराब सोचें, लेकिन मन में निगेटिव विचार आ जाते हैं, नकारात्मक विचार प्रवेश कर जाते हैं। तो अगर आप अपने नकारात्मक विचारों से परेशान हैं तो नित्य प्रातः सूर्य भगवान को जल अर्पित करिए, बहुत अच्छा रहेगा। महीने में दो एकादशी आती है, दोनों एकादशी का उपवास रखिए, बहुत ही सुंदर होगा। और नकारात्मक विचारों को रोकने के लिए एक पन्ना या एक पुखराज, या तो एक पन्ना या तो एक पुखराज अगर आप धारण करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। तीसरी समस्या है धोखा देना। हम दूसरे को धोखा देते हैं और समझते हैं कि अगले को पता नहीं चला, कोई बात नहीं, हमने तो उसको बेवकूफ बना दिया। लेकिन याद रखिए, हर चीज का हिसाब हो रहा है, हर चीज लिखी जा रही है और हर कार्य के परिणाम आपको भुगतने पड़ेंगे। किसी भी व्यक्ति को जानबूझकर अगर आप धोखा देते हैं या किसी व्यक्ति के भरोसे को तोड़ते हैं तो इससे आपको बुरी तरह नुकसान हो सकता है।
गुरु संग कपट मित्र संग चोरी, की होई पातक की होई कोढ़ी। जो लोग गुरु के साथ कपट करें और मित्र के साथ चोरी करें, उनको तो जीवन में तकलीफों के अंबार में भुगतना ही पड़ता है, जाना ही पड़ता है। देखिए, अनजाने में आपसे गलती हो गई उसके लिए कोई समस्या नहीं है, लेकिन आप अपने छोटे से स्वार्थ के लिए किसी को धोखा दे रहे हैं तो इससे आपको नुकसान होगा। किसी का अधिकार छीनना, किसी को बिना कारण नुकसान पहुंचाना भी इसके अंदर आते हैं। जब kundli में राहु ज्यादा डोमिनेट करता हो, राहु का प्रभाव ज्यादा हो या बुध का प्रभाव ज्यादा हो, तो ऐसे लोग अपने छोटे से स्वार्थ के लिए दूसरों को धोखा देते हैं, दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं। ऐसे में जब शनि, बृहस्पति या शुक्र की दशा आती है तो व्यक्ति का बुरा समय शुरू हो जाता है। लोग कहते हैं ना कि साढ़े साती में बुरा होता है, वो बुरा इसलिए होता है क्योंकि पहले बीज आपने ही बोए थे, आपने धोखे का बीज बोया था, तो अब उसका दंड लेने के लिए तैयार हो जाइए। और वो दंड आमतौर पर शनि या बृहस्पति की दशा में लोगों को मिलता है। और दूसरों को धोखा देंगे तो जितना धोखा देंगे उससे ज्यादा का आर्थिक नुकसान आपको उठाना पड़ेगा। साथ ही साथ कभी-कभी मानसिक बीमारियां भी झेलनी पड़ती हैं। अब मान लिया हो गई गलती, इंसान है, धोखा दे दिया, उस समय अकल नहीं थी, नहीं समझ पाते थे, नहीं बुद्धि थी, अब तो बुद्धि आ गई कि गलती हो गई है, मैंने धोखा दे दिया है। क्या उपाय करें कि इस धोखे का प्रायश्चित हो सके? देखिए, पहली बात यह है कि कर्म का फल तो भुगतना ही पड़ेगा, उससे बच पाना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन वो फल आसानी से झेल करके आप आगे बढ़ सकें, कर्म का बंधन से आप निकल सकें, इसके लिए नित्य प्रातः गजेंद्र मोक्ष का पाठ करें। अधिक से अधिक पीपल के या बरगद के पौधे सार्वजनिक स्थानों पर लगवाएं और हर शनिवार को किसी भी निर्धन व्यक्ति को, एक गरीब व्यक्ति हो, पांच गरीब व्यक्ति हो, जितने भी गरीब व्यक्ति हो, हर शनिवार को किसी निर्धन व्यक्ति को भोजन करवाएं तो बहुत अच्छा होगा।